हर चीज के पीछे एक कहानी होती है और कॉरिडोर current affairs 2022 मतलब कि सीसीए 2022 के पीछे भी एक छोटी सी कहानी है। कहानी को जब तक नहीं समझेंगे आगे की चीज़ों में, आगे की जर्नी में क्लैरिटी नहीं आएगी। तो पाँच मिनट रुकते हैं और समझते हैं सबसे पहले कि ये सीसीए 2022 आया क्यों है। देखिए, मेरा UPSC 2019 का इंटरव्यू था 2020 में 28 फेब को, लीप ईयर था, 29 फेब को मेरा मेडिकल था। उसके पहले मैंने पिछले साल ही, that means कि 2019 के ही अक्टूबर के अराउंड अपना एक यूट्यूब चैनल बनाया था, जिसका नाम भी मैंने रखा था दिल्ली मुंबई। बाद में चेंज हुआ UPSC पीएससी कॉरिडोर और बाद में चेंज होकर IAS corridor हो गया। सबसे पहले तो मैंने तमिलनाडु के लेक्चर डाले थे लैपटॉप पे चिल्ला चिल्ला के मैं पुरानी वाली तमिलनाडु की हिस्ट्री की बुक रिकॉर्ड करता था, समझाता था। उसके बाद जैसे मेरा इंटरव्यू हो गया तो मैंने सोचा कि अब चूंकि प्रीलिम्स आने वाला है तो क्यों ना कुछ यहाँ पे करंट अफेयर पढ़ाया जाए। लेकिन अभी तो हमारे पास 500-400 सब्सक्राइबर थे, कोई इनकम नहीं थी, कुछ नहीं था, चैनल का मोनेटाइजेशन भी नहीं था, तो करें क्या? तो हमारे पास मिला कि जो सबसे बढ़िया कंटेंट है वो पी टी थ्री सिक्सटी फाइव है करंट अफेयर के लिए, जो कि आना शुरू हो गया था 2020 के एग्जाम के लिए। तो हमने डाउनलोड किया और उसको मैंने पढ़ाना शुरू किया। साइंस एंड टेक्नोलॉजी पढ़ाया, जिन लोगों ने इंटरव्यू दिया था वो भी देखने लगे। इसी तरह सोसाइटी पार्ट पढ़ाया, पॉलिटी पार्ट पढ़ाया, एनवायरनमेंट पढ़ाया, सबकी काफ़ी तारीफ हुई कि कंटेंट काफ़ी अच्छा है। और कंटेंट अच्छा होने के पीछे भी कहानी यही है कि कहानी थी, लोगों ने देखा, लोगों ने उसको मूवी की तरह देखा। हमारे सारे लेक्चर को लोगों ने हमेशा से सिनेमा की तरह देखा है, एज ए लेक्चर नहीं देखा है, लोड नहीं लिया है, मजे किए हैं, आराम से लेट के इत्मीनान से देखा है। और अगर दो तीन बार देखा है तो लोगों ने एक्चुअली जाके अपने एग्जाम में तीस तीस चालीस नंबर का इंप्रूवमेंट किया है। क्योंकि हमारा करंट अफेयर ऐसा था जिसमें स्टैटिक भी कवर होता था, करंट भी कवर होता था, बड़ी अच्छी इंटरलिंकिंग होती थी और मेमोराइज भी करा दिया जाता था लेक्चर के थ्रू मजे मजे में। तो इस चीज़ की काफ़ी तारीफ हुई और हमारे फिर वो सब्सक्राइबर तो बड़े ही बड़े ढेर सारे। साथ ही साथ ये भी हुआ कि कई लोगों ने, जिन लोगों ने पेड एडमिशन लिया था कोचिंग इंस्टीट्यूट में, जितने भी अब बड़े नाम जानते हैं कोचिंग इंस्टीट्यूट्स का जो कि करंट अफेयर डिलीवर करते हैं, अपना नाम खुद सोच लीजिए, पेड एडमिशन वाले लोगों ने अपने कोचिंग के लेक्चर देखने बंद कर दिए और हमारा फ्री वाला देखने लगे, जबकि उस टाइम तक क्रेडिबिलिटी स्टैब्लिश भी नहीं हुई थी। एक नया लड़का यहाँ पे पढ़ा रहा था लोगों को एक तीन सौ रुपए की माइक के साथ। फिर लोगों ने एग्जाम दिया, उसमें से कम से कम 80 लोगों ने आके थैंक्स बोला कि हमारा प्रीलिम्स क्लियर हुआ, उसमें पीटी थ्री सिक्सटी फाइव का योगदान है। कई लोग फाइनली ऑफिसर बने, उन्होंने कहा कि इंटरव्यू तक उनको ये हेल्प मिली इस पीटी थ्री सिक्सटी फाइव या करंट अफेयर के हमारे कंटेंट से। पीडीएफ तो होता था पीटी थ्री सिक्सटी फाइव का, लेकिन कंटेंट कुछ और ही होता था जिसमें कि बहुत कुछ मिक्सिंग अप होती थी और फाइनली एक कनेक्शन बना हुआ रहता था। तो ये सारी पॉपुलैरिटी तो चली। उसके बाद बड़े मतलब भारी दिल से मैंने चैनल को मोनेटाइज किया। एक दिन रोया धोया लोगों ने सजेस्ट किया कि नहीं मैं तो मोनेटाइज नहीं करूंगा। धीरे धीरे I understood कि चीज़ें सस्टेनेबल लॉन्ग टर्म में नहीं होंगी और बहुत लिमिटेड क्वांटिटी आएगी, क्वालिटी तो मेंटेन हो जाएगी अगर मैंने चीज़ों को बिल्कुल फ्री रखा, ओपन में रखा तो।
खैर ठीक है, फिर आगे चले, कॉरिडोर का अपना जो है फाउंडेशन कोर्स शुरू हुआ, मैपिंग कोर्स आया, उतनी ही तारीफ हुई, ट्रिक्स कोर्स आया तो लगभग डेढ़ सौ लोगों ने बोला कि उनको हेल्प हुई है प्रीलिम्स क्वालिफाई करने में। ऐसे ऐसे चीज़ें बढ़ती गई, सब कुछ अच्छा चला। सीपीपी ग्रुप से कई लोग क्वालिफाई हुए और भी कई इनिशिएटिव किए जो कि सारे अच्छे चले, उत्तर प्रदेश का हो चाहे अब बिहार का हो। लेकिन इस बीच में जो कहानी की शुरुआत हुई थी वो करंट अफेयर से हुई थी और वो हुई थी पीटी 365 के नाम से। तो यहाँ पे अब ये ऑप्शन था कि हम भी एक साल डेढ़ साल का करंट अफेयर निकालें और उस चीज़ को कंटिन्यू करें, लेकिन ओपन नहीं देना था। ओपन देने से क्या होता है, एक तो कि हर जगह जब अवेलेबल हो ही गई चीज़ तो उसकी फिर स्पेशल बात क्या रही, जो चीज़ हर हाथ में आ गई। अब ये कोई फूड नहीं है, आप याद रखें, ये कोई अनाज नहीं है, ये एग्जाम को क्वालिफाई करने का एक जरिया है, उसमें मदद करने का एक योगदान है। अगर इसको एकदम ओपनली अवेलेबल करा दिया जाए तो फिर हाँ, ग्रेस्पिंग पे डिपेंड करेगा कौन कितना करता है। लेकिन मेरा मानना है कि एक बहुत स्पेशल चीज़ है जो कि बिल्कुल ओपन में नहीं आनी चाहिए, क्योंकि ओपन में कई चीज़ों की इज्जत घट जाती है। इज्जत वो मॉनेटरी घटना अलग बात है, कोर्स अभी भी महंगा नहीं है। मेन ये है कि उसके नीचे कुछ ऐसे कमेंट्स आना जो कि ऐसे लोगों के थ्रू आ रहे हैं जिन लोगों ने UPSC का एक्चुअली में उनको फुल फॉर्म तक नहीं पता, तो उन हाथों में ये चीज़ें नहीं देनी है, राइट। अच्छे हाथों में जाना है तो आपके जो हाथ है वो अच्छे हाथ है, आपके तक पहुंच रहा है। तो इसलिए हमने इस कंटेंट को सोचा कि इस बार लेकर आए एक्सक्लूसिव आपके सामने। एक बात यह है, नाउ नेक्स्ट टॉपिक की किसी भी कोर्स को शुरू करने से पहले धीरे धीरे हमें भी एक्सपीरियंस हुआ है, कुछ चीज़ें हमें पता होनी चाहिए, तब चीज़ें डिफाइंड रहेंगी। सबसे पहले कि इस सीरीज में कॉरिडोर current affairs 2022 में क्या होगा, दैट इज व्हाट, और वो क्यों होगा, क्यों डालना है, क्यों जरूरी है, वो डिस्कस करेंगे। और फाइनली डिलीवरी कैसे करेंगे, हाउ, कैसे देंगे हम आपको, कैसे बताएंगे, क्या पीडीएफ मिलेगी, क्या नोट्स मिलेंगे, क्या हिंदी में होगा, क्या इंग्लिश में होगा। Now this is very important when, जब ये 2022 का current affairs है तो ये मैपिंग जैसा हाल नहीं होना चाहिए, 2022 के लिए होना चाहिए, 2023 के लिए नहीं। कब मिलेगा आपको क्लैरिटी आनी चाहिए। नेक्स्ट ये कि जब मार्केट में इतने करंट अफेयर हैं, कई सारे ओपन में बिक रहे हैं, कई सारे लीक हो रहे हैं, तो इसमें ऐसा क्या यूनिक होगा वो समझना है। और लास्टली आपके मेरे से क्या एक्सपेक्टेशन है और मेरे आपसे क्या एक्सपेक्टेशन है, इसका भी डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले यहां शुरुआत करते हैं कि व्हाट व्हाट जानने के लिए आपको यह समझना होगा कि UPSC का 2021 का जो पेपर आया था, जिसकी हमने एनालिसिस भी की है, वो पेपर कैसा था। आपको शायद पता हो ये पेपर काफी डिफिकल्ट था और कई क्वेश्चंस में करंट अफेयर कनेक्टेड था, लेकिन स्टैटिक के साथ कनेक्टेड था। कई बार current affair seven to eight years old आया था, कई बार करंट अफेयर रेगुलर मैगजीन से नहीं आया था, और कई बार करंट अफेयर बहुत ज़्यादा फैक्चुअल और कई जगह बहुत कॉन्सेप्चुअल था। उसकी मैं अभी डिटेलिंग करूंगा, आप चिंता मत करिए। आपको यह भी पता चला होगा कि कितना भी पेपर टफ आया हो, इस बार के पेपर में हमेशा की तरह, ये एक बार एक्सेप्शन नहीं है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो कि UPSC में आए हुए थे उनका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस था। इस बार तो कुछ उत्तर प्रदेश वाले भी आ गए।
और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में अगर कोई टर्म डिस्कस हुआ है, कोई एनिमल आया है तो उसका रिपीट होना, कोई एरिया है तो उसका फिर से रिपीट होना, ये एक बहुत कॉमन फिनोमेनन है, हमेशा होता है। मेरा कहने का मतलब है पेपर कितना भी टफ हो गया, लेकिन ये पीवाईक्यू वाली चीज जो है अभी तक मेंटेन रही है। तो अब आप यहीं पे समझ सकते हैं कि इस सीरीज में क्या कंटेंट होगा। This series is going to cover a lot. A lot मतलब कि हम अब ये नहीं कर रहे हैं कि दो साल का करंट अफेयर कवर करेंगे, और हम ये भी नहीं कह रहे हैं कि आठ साल का एक एक line by line current affair cover करेंगे। तो हम कवर क्या करेंगे? हमें पेपर की स्टडी करके समझ के यही समझ में आया है फाइनली कि अब जो पेपर आ रहे हैं वो ये देखे जा रहे हैं कि जो 2014 से मोदी गवर्नमेंट आई है और अभी तक जो चलेगी आपके 2022 तक, उसके बाद भी चलेगी कि दो हज़ार उन्नीस में ये नई गवर्नमेंट आई है तो अभी तो चलना है। ये पूरा पीरियड आपके लिए इंपॉर्टेंट है, उसके पहले का पीरियड आपके लिए लिस्ट इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये पूरा पीरियड जो इंपॉर्टेंट है 2014 से 2022 में, तो उसमें क्या इंपॉर्टेंट है? क्या डेली करंट अफेयर इंपॉर्टेंट हम नौ साल का पढ़ के जाएंगे? नहीं। ओवरऑल इस टाइमलाइन में जो गवर्नमेंट की पॉलिसीज हैं, जो मोदी गवर्नमेंट ने शुरुआत में ही बनाई थी, स्वच्छ भारत मिशन आज का नहीं है लेकिन उस पर डेवलपमेंट्स होती गई हैं और क्वेश्चन कभी भी आ सकता है। डिजिटल इंडिया मिशन आज का नहीं है लेकिन क्वेश्चन कभी भी आ सकते हैं। स्मार्ट इंडिया मिशन आज का नहीं है लेकिन क्वेश्चन कभी भी आ सकते हैं। इसी तरह उस गवर्नमेंट के पहले नरेगा जो शुरू हुई थी, जो कि मनेरगा है, ये कभी भी आ सकते हैं। इनका कोई लिमिट नहीं है। स्किल इंडिया, ये आज भी चलते रहेंगे और क्वेश्चन आते रहेंगे। बाकी ट्रेड वगैरह का ट्रेंड जो है आठ दस साल का, वो तो अलग चीज होती है, वो इकोनॉमिक सर्वे आपको मिल जाता है। तो ओवरऑल कहने का ये मतलब है कि हम कंटेम्प्रेरी अफेयर कवर करेंगे पूरे 2014 से लेके 2022 तक का। 2022 तक का क्यों बोल रहा हूं? क्योंकि आपका प्रीलिम्स का जो करंट अफेयर आपको प्रीलिम्स के पहले दे दिया जाएगा, फिर आप जब मेंस देने जाओगे तो और तीन महीने का करंट अफेयर आपको फिर से पढ़ाया जाएगा। दैट मीन्स कि ये सीरीज ओनली प्रीलिम्स तक लिमिटेड नहीं है, ये सीरीज आपके प्रीलिम्स और मेंस दोनों के करंट अफेयर को एड्रेस करेगी। वे फॉरवर्ड, सॉल्यूशन, डिफिकल्टीज, ये सारी चीजें भी डिस्कस होंगी। तो पॉलिसीज के नाम पे हम कवर करेंगे और जो लॉन्ग टर्म डेवलपमेंट्स हैं उसके नाम पे हम कवर करेंगे कंटेम्प्रेरी अफेयर को। सिंपली आपके इंटरनेशनल रिलेशन में भी बहुत सारा कंटेम्प्रेरी अफेयर रहेगा उसी तरह से। तो इसके हमारे सोर्सेज क्या हैं? जब आप UPSC के 2021 के पेपर को पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि बहुत सारे क्वेश्चन 2017-2018 के डाउन टू अर्थ मैगजीन से कॉपी पेस्टेड हैं। हमने इतना ही नहीं इंक्लूड किया, हमने 2014 से लेकर 2022 तक का down to earth magazine cover करने की सोची है। योजना मैगजीन, कुरुक्षेत्र मैगजीन, ये कवर करेंगे। अब जब पीवाईक्यू इंपॉर्टेंट है तो कितने साल का पीवाईक्यू करके जाए? 27 का, 28 का, जो कि मार्केट में मिलता है? नहीं, चलते हैं बहुत पहले इंदिरा गांधी के टाइम पे 1979 से 2021 तक का पीवाईक्यू मैं आपको कराऊंगा। दैट मीन्स 42 इयर्स। बल्कि लग रहा है जब आप टेस्ट सीरीज देते हैं कोचिंग में तो 35 से 36 टेस्ट देते हैं एक कोचिंग के, उसके कितने क्वेश्चन होते हैं? 3600। ये पीवाईक्यू है जिसमें कि बहुत कुछ करंट अफेयर भी होगा जिसको डिस्कशन करने का कई बार बहुत फायदा नहीं होगा, जो बहुत पहले का होगा।
तो आपके मिला जुला के 4000 क्वेश्चन बनेंगे। तो इंस्टेड ऑफ डूइंग एक कोचिंग का 3600 क्वेश्चन या दो कोचिंग का 7000 क्वेश्चन, हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही 4000 करके चलाएं जाएं अच्छे से डिस्कस करके अपने कोर्स के दौरान ही मजे मजे में, तो क्या वो अच्छी चीज़ नहीं है? इसके अलावा करंट अफेयर के और सोर्सेज भी हैं आपके, द हिंदू है, इंडियन एक्सप्रेस है, उसके टाइमलाइन हम देखेंगे, कोई न्यूज़ अगर बार बार रिपीट हो रही है, बार बार डेवलपमेंट हो रहा है तो वो भी कवर करेंगे। ये सब आपके कवरेज होगी इसमें। पीआईबी वगैरह में कुछ अलग से आ गया तो उसको भी कवर कर लेंगे, और ऑब्वियसली 42 इयर्स का जो हमारा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है उसको भी कवर करेंगे। तो ये है आपका व्हाट, ये कंटेंट आने वाला है। और फाइनली करंट अफेयर जो है जिसमें कि फैक्चुअल चीजें भी कवर होंगी एकदम से लाइन बाय लाइन, वो आपका 2 ईयर का होगा। दैट मीन्स आप कह सकते हैं कि 8 ईयर का कंटेम्प्ररी और करंट अफेयर या 9 ईयर का कंटेम्प्ररी और करंट अफेयर 2014 से लेकर 2022, तो ये 9 ईयर्स हो जाते हैं, ये सारा आपका कवर होगा। व्हाट में दूसरा क्वेश्चन ये उठता है कि क्या हम कवर क्या करेंगे फाइनली, सब्जेक्ट क्या कवर करेंगे? तो सब्जेक्ट आपके जैसे रहेंगे साइंस एंड टेक्नोलॉजी, लेकिन आपको जानकर ये खुशी होगी कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी में मैं आपका स्टैटिक भी कराने वाला हूँ। स्टैटिक में मीन्स कि मैं मतलब आपको 11th और 12th क्लास की बायोलॉजी जो है स्पेशली अलग से कराने वाला हूँ, उसका पूरा कंटेंट मैं आपको पढ़ा दूंगा, क्योंकि ये आज भी इंपॉर्टेंट था, कल भी इंपॉर्टेंट रहेगा, परसों भी इंपॉर्टेंट रहेगा। तो स्टैटिक में 11th और 12th क्लास की बायोलॉजी जो कि इंपॉर्टेंट आपके लिए करा दूंगा, इसमें इकोलॉजी के भी कई सारे कॉन्सेप्ट कवर होंगे। ये साइंस एंड टेक्नोलॉजी हो गया। उसके अलावा साइंस एंड टेक्नोलॉजी का करंट अफेयर जिसमें कि डाउन टू अर्थ मैगजीन वगैरह का सारा का डेटा रहेगा, सब कुछ रहेगा, और इंडियन एक्सप्रेस और द हिंदू तो रहेगा ही। ये हो गया आपका science and technology. Then come second subject, बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए, और आप कॉरिडोर पर सबसे पॉपुलर जो रहा है साइंस एंड टेक्नोलॉजी और एनवायरनमेंट ही रहा है। तो एनवायरनमेंट, एनवायरनमेंट में अगेन मैं आपको, आपको ना आज के बाद शंकर ias बुक पढ़ने की जरूरत पड़ेगी, ना कोई और बुक पढ़ने की जरूरत पड़ेगी। आपको मैं यहाँ पे स्टैटिक और डायनामिक दोनों पढ़ा दूंगा, क्योंकि खास करके डाउन टू अर्थ कवर कर रहा हूँ। तो डाउन टू अर्थ अगर मैंने 8-9 साल का कवर किया तो आप सोच सकते हैं क्या चीज़ें वहाँ पे आपको मिलेंगी। जितना भी ओजोन से रिलेटेड, जितना भी ग्लोबल वार्मिंग से रिलेटेड, जितने भी इशू हैं, पॉल्यूशन लॉज है, जितने भी स्पेसीज, जितने भी ऑर्गेनिज्म है, सारा कुछ यहाँ पे कवर होने वाला है। और स्टैटिक डायनामिक सब कुछ कवर होने वाला है, national park including everything, Ramsar site, सब कुछ। तो आपके एनवायरनमेंट का कंप्लीट सॉल्यूशन मेंस और प्रीलिम्स के लिए, आपके साइंस एंड टेक्नोलॉजी का complete solution mains and prelims के लिए, और अगेन 42 ईयर्स के इसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी हो जाएंगे। ये दो सब्जेक्ट हो गए, एनवायरनमेंट और साइंस एंड टेक्नोलॉजी। फिर आपका इंटरनेशनल रिलेशन, इतने टाइम पे 8-9 साल में क्या क्या हुआ है, कैसे कैसे डेवलपमेंट हुई है, सारी कुछ चीज़ें देखेंगे। और ऑब्वियसली इंटरनेशनल रिलेशन में प्लेसेज जो होते हैं वो इंपॉर्टेंट होते हैं, प्लेसेज इन न्यूज़ इंटरनेशनल वाले में, और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन वगैरह, ये सारा कुछ कवर हो जाएगा। देन उसके बाद हम चलेंगे इकोनॉमी पे।
एक्चुअली हम साइंस एंड टेक एनवायरनमेंट उसके बाद इकोनॉमी पे ही चलेंगे, ये बाद में आएगा। इकोनॉमी में क्या है, इकोनॉमी में आपको करंट अफेयर पढ़ाऊंगा, इकोनॉमिक सर्वे पढ़ाऊंगा और साथ ही साथ मैं आपको बजट पढ़ाऊंगा। तो इकोनॉमी वाला खास करके जनवरी फरवरी के बीच में करना अच्छा रहेगा और वहां पे भी आपकी जो है पीवाईक्यू वगैरह कवर की जाएंगी करंट अफेयर के कॉन्टेक्स्ट में। इकोनॉमी का जो बेसिक्स है एनसीईआरटी या कहीं श्रीराम से करते हैं वो आपको बेसिक करना होगा। करंट अफेयर में आपको कवर कराऊंगे, उसकी आपको चिंता नहीं करनी है। पॉलिसीज वगैरह सारा कुछ उसमें कवर होगा, गवर्नमेंट स्कीम वगैरह सब कुछ कवर होगा। ये हो गया सब्जेक्ट। देन कम्स की पॉलिटी के करंट अफेयर। इस बार के पेपर को देखने के पता चला कि पॉलिटी के भी करंट अफेयर कभी कभी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो पॉलिटी में ओवरऑल क्या हुआ इन सालों में और पिछले एक दो साल में क्या हुआ, इसकी पूरी कवरेज होगी। ये कंप्लीटली करंट अफेयर तक रहेगा। और उसके बाद हम इंटरनेशनल रिलेशन करेंगे और फिर हम ये सिक्योरिटी के जो इश्यूज हैं वो साइंस एंड टेक्नोलॉजी के साथ ही मिक्स करके कर लेंगे। स्पेस और जल मल जितना भी है, जल थल जितना भी सिक्योरिटी का इशू वो सारा कवर हो जाएगा। फिर आते हैं कुछ सोशल इशूज, बिल वगैरह, उसमें काफ़ी कुछ पॉलिसी वगैरह डिस्कस होगी। तो ओवरऑल मोदी गवर्नमेंट में क्या हो रहा है, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी से लेकर सब कुछ, स्वच्छ भारत, ये सारा कुछ इसमें कवर हो जाएगा। आर्ट एंड कल्चर का करंट अफेयर भी आप पढ़ते हैं तो आर्ट एंड कल्चर के जो करंट में न्यूज आई रहेगी, करंट के लिए जो इंपॉर्टेंट रहेगा, जो आपकी घटना है, जो जगह है, ये सारे की कवरेज की जाएगी। तो complete coverage of nine years current affair and contemporary affair in every subject and science and technology, environment, static also, dynamic also. तो these things we are going to cover. Also 42 years current affair of all these things, right? Next question ये है कि जब मार्केट में एक साल का, डेढ़ साल का, ज़्यादा से ज़्यादा दो साल का कवर करते हैं तो फिर हम इतना क्यों कर रहे हैं? लेकिन ये एक लंबा डिस्कशन है, उसमें मैं आपको 2021 का पेपर साथ में थोड़ा बहुत एनालिसिस करके बताऊंगा कि कहाँ कैसे क्या हुआ है, तो आपको समझ में आएगा। तो उसको हम अभी डिस्कस नहीं करते हैं, उसके पहले हम कुछ और डिस्कस करते हैं कि हाउ, है ना, आपको ये कैसे मिलेगा। तो हाउ तो मैंने आपको बता दिया कि सोर्सेज क्या होंगे, आपको कवरेज कैसे करनी है, आपको रिकॉर्डेड लेक्चर मिलेंगे। हमने देखिए अपने वेबसाइट पे 1.5 ईयर लिखा है और हमने ये बोला है कि सैटरडे संडे को कराएंगे, बट इन चीज़ों का कोई वैल्यू नहीं है। ये इसलिए किए जाते हैं क्योंकि नए लोग जो हैं उनको बहुत फिक्स चीज़ें चाहिए होती है, बोल के बता दो कि क्या होने वाला है। अरे मैपिंग भी कंप्लीट नहीं हुआ, लेकिन दो क्वेश्चन जो है रिवर के मैप से रिलेटेड दोनों सॉल्वेबल थे, तो लोगों का नुकसान नहीं होता। अब ये तो कंप्लीटली पूरा होगा। पूरा इसलिए होगा क्योंकि इस बार हमने फरवरी मार्च में नहीं शुरू किया, हमने शुरू कर दिया नवंबर के लास्ट से ही, इसलिए पूरा होगा। और पूरा प्लान करके किया है कैसे क्या करेंगे। और चूंकि ये एक पेड कोर्स है तो कल को कंटेंट बनाने में जो हेल्प चाहिए वो हम बाहर से ले लेंगे, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं, एक्सप्लेनेशन हमारा हो जाएगा, तो काम बढ़ जाएगा। तो हाउ, विमियो करके एक ऐप है, वेबसाइट है, जस्ट लाइक यूट्यूब, लेकिन यहाँ पे जो कंटेंट में प्राइवेसी डाली जा सकती है, डाउनलोड बंद करना और कई सुविधाएं हैं, स्ट्रीम करने के दौरान तुरंत सेव हो जाता है, पासवर्ड लग जाता है, बहुत कुछ है यहाँ पे। एक वीडियो को भी सेल कर सकते हैं, उसमें मैं नहीं जाऊंगा। आपको क्या करना है कि आपके पास जो एक लिंक दी हुई है और उसका पासवर्ड दिया हुआ है। ये पूरे फोल्डर का एक कॉमन पासवर्ड है, एक बार खोलेंगे प्लेलिस्ट जैसी पूरी खुल जाएगी। तो आपको विमियो को ऑन करना है, ओपन करना है, तो आप ऐप में भी ओपन कर सकते हो, दैट मीन्स कि एंड्रॉयड ऐप में भी और एप्पल का आईओएस में भी, दोनों में आप ऐप से चला सकते हैं अगर छोटे स्क्रीन पे देखना है तो। और अदरवाइज आप सीधे सीधे ब्राउजर से खोलिए, चाहे मोबाइल के, लैपटॉप के या अपने टीवी में लगा के देखिए, आपकी मर्जी है। हर जगह बड़े स्क्रीन पे छोटे स्क्रीन पे चलेगा। You can watch any lecture any number of times. Course की वैलिडिटी आपकी इंटरव्यू तक कर देता हूं, छोड़िए इंटरव्यू 2022 तक कर रहा हूं, है ना, तो आराम से तब तक देखिए, कोई दिक्कत नहीं है। डाउनलोड आप नहीं कर सकते, आपको रिजोल्यूशन चेंज करनी है अगर नेट स्लो है तो चेंज कर लीजिए, आपको अगर उसमें स्पीड बढ़ानी है तो बढ़ा लीजिए, घटा लीजिए, अगर आपको फॉरवर्ड करना है तो उसके लिए भी ऑप्शन है। तो सारे ऑप्शन आपको दिए हुए हैं, परफेक्टली काम करेगा, आराम से लगाइए। और पिक्चर नहीं डाला जा रहा इसमें, फेस कैम नहीं किया जा रहा, ताकि आपकी कंसंट्रेशन बनी रहे और कभी-कभी आप जो है बिना वीडियो देखे भी आराम से चीज़ें कर सकें। नेक्स्ट ये क्वेश्चन आता है कि नोट्स कैसे मिलेंगे। अब यहाँ पे मुझे एक बहुत अच्छा डिस्कशन करना, आपको समझना पड़ेगा कि हमारा कोर्स बनता कैसे, खास करके मेरे लेक्चर कैसे बनते हैं। ध्यान से सुनिएगा, कई लोग इस चीज़ को नहीं समझते, आप शायद समझ जाएंगे। कॉरिडोर के मतलब मेरे खास करके लेक्चर कैसे बनते हैं। जब मैंने यहाँ पे 8-9 साल का डाउन टू अर्थ बोल दिया तो आप समझ रहे हैं, हम्म, 12 के हिसाब से ले अगर 8 साल का भी, तो लगभग ये 100 डाउन टू अर्थ की मैगजीन हो रही है, 100 योजना हो रहा है, 100 कुरुक्षेत्र हो रहा है, उसी तरह जो मंथली मैगजीन भी इसमें इंक्लूडेड हैं तो वो भी आपकी 100 के आसपास मैगजीन हो रही हैं, न्यूज़पेपर हो रहा है, बहुत कुछ हो रहा है, राइट, बहुत कुछ हो रहा है। इसके अलावा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की बात करें तो वो आपके लंबा चौड़ा हो रहा है, वो वहाँ पे भी मतलब कई सारी पीडीएफ हैं, हंड्रेड हंड्रेड पेज के हिसाब से भी वहाँ 10-20 हो जाती हैं। ये 400-500 के आसपास पीडीएफ हो गए। अब एक उपाय ये है कि मैं कंटेंट बनाऊं बैठ के 500 पीडीएफ में देखूं कि एक टॉपिक जो है 5-500 पीडीएफ में जाके कंट्रोल एफ करूं, सर्च करूं और उसकी इंफॉर्मेशन निकालूं, फिर ऑर्गेनाइज करूं, फिर स्टोरी क्रिएट करूं और आपको दूं। इसमें 2-3 साल लग जाएंगे, इसीलिए चीज़ें अभी लॉन्च हुई हैं देर से। दूसरा बड़ा इनोवेटिव तरीका है, मैं सारा कंटेंट अपने सामने रखूं अपने दूसरे लैपटॉप में, I know कि वेयर क्या है, मुझे टाइप नहीं करना है, मुझे कुछ नहीं करना है, मुझे उस लेक्चर को कनेक्ट करके स्टोरी बनाना जो है वो मेरा काम है। This is my work. मैं टीचर हूं, टीचर को टीचर का रोल करना चाहिए। तो इतना सारा बल्कि कंटेंट से एक शॉर्ट सिंप्लीफाइड ल्यूसिड एक्सप्लेनेशन के साथ स्टोरी बनाना जो है वो मेरा काम है। तो स्टोरी बनेगी आपके इस बोर्ड वाले ब्लैक बोर्ड के मेथड में, ब्लैक रखा है ताकि आप लोगों को जो है आंख पे स्ट्रेस ना पड़े। तो फाइनली नोट्स का क्या, क्या आप स्क्रीनशॉट लोगे? नहीं, इसके लिए हमने कंटेंट मेकर एक चुना है, उनका काम बहुत अच्छा है। आपको जल्दी ही जैसे ही लेक्चर होगा सो 2 से 4 दिनों के अंदर आपको उसकी पीडीएफ भी मिल जाएगी, उसकी लिंक आपको गूगल ड्राइव पे दी जाएगी, वो भी आपके ग्रुप में पिन कर दी जाएगी।
बहुत अच्छा विजन का जैसे कंपाइलेशन होता है साइंस एंड टेक का, उसी टाइप का आपका आता जाएगा। आपका पार्ट पार्ट आता जाएगा, लेक्चर वाइज, लेक्चर वन का कंपाइलेशन, लेक्चर टू का कंपाइलेशन, और बहुत ऑर्गेनाइज्ड कंटेंट आएगा। दैट मीन्स कि लेक्चर देखने के दौरान आपको एक भी वर्ड नोट डाउन नहीं करना है। आप यहाँ मूवी जैसा लेक्चर देखने आए हैं, आप मेहनत नहीं करने आए हैं। लेक्चर खत्म होने के दो तीन दिन वेट करिए, उसके बाद पीडीएफ आ जाएगी, इंग्लिश में आएगी, पीडीएफ को यूटिलाइज करिए। बहुत अच्छा प्रॉपर एकदम पीटी थ्री सिक्सटी फाइव जैसा कंपाइलेशन रहेगा, सब्जेक्ट वाइज रहेगा और उसको देख के आपको मजा आ जाएगा। तो जिन लोगों ने हिंदी मीडियम में ज्वाइन किया उनका क्या, हम कोशिश कर रहे हैं ट्रांसलेटर खोजने की जो हमारे मैटर को ट्रांसलेट कर सकें। जैसे ही ट्रांसलेट होगा हम आपको अपडेट कर देंगे। दैट मीन्स कि आपको लेक्चर में कुछ नोट डाउन नहीं करना है, इतना अभी तक आप ध्यान रख लीजिए। मूवी की तरह देखिए। हाउ नेक्स्ट क्वेश्चन उठता है कि व्हेन, कब खत्म कब करोगे? हर चीज में तो लेट होता है। तो पहले बता दे रहा हूं, अभी नवंबर खत्म हो रहा है, जनवरी फिफ्टीन तक आपका साइंस एंड टेक और एनवायरनमेंट खत्म हो जाएगा, स्टैटिक डायनामिक बोथ, ठीक। उसके बाद जनवरी फिफ्टीन से लेकर फरवरी फिफ्टीन तक आपकी इकोनॉमी खत्म होगी एक महीने में। क्यों? क्योंकि सारा इकोनॉमिक सर्वे वगैरह की बात आने लगेगी उस टाइम पे, है ना। तो ये सारा आपका हो जाएगा। और फिर फाइनली आपके फेब फिफ्टीन से लेके जाके मार्च फिफ्टीन के बीच में, या कहें कि पूरा मार्च भी ले लें क्योंकि अपडेट वगैरह भी आएगा, तो अपडेट वगैरह जोड़ जाड़ के सारा कुछ जो है आर्ट एंड कल्चर का, पॉलिटी का, आर्ट एंड कल्चर का, पॉलिटी का, इंटरनेशनल रिलेशन का, और कुछ बच रहा है सोशल इशूज़ का, इन सारी चीज़ों का जो है आपको करंट अफेयर मार्च फिफ्टीन तक खत्म करा दिया जाएगा। जो मेन इंपॉर्टेंट है environment, science and technology, economy, वो आपके फेब फिफ्टीन तक ही खत्म हो जाएगी। यूनिक क्यों है? क्योंकि इसमें फोर्टी टू ईयर्स हैं पी वाई क्यू। यूनिक क्यों है? क्योंकि इसमें एक स्टोरी है कनेक्शन के लिए। यूनिक क्यों है? क्योंकि इसमें आपको क्लास ब्लैक बोर्ड मेथड पे दिया जा रहा है और नोट्स जो है प्रॉपर जो है पीडीएफ बना के दिए जा रहे हैं। इतना कुछ है। यूनिक क्यों है? क्योंकि रिजोल्यूशन फोर के है। यूनिक क्यों है? क्योंकि अनलिमिटेड टाइम देख सकते हैं। यूनिक क्यों है? क्योंकि, क्योंकि स्पीड बढ़ा घटा सकते हैं, लार्ज स्क्रीन स्मॉल स्क्रीन दोनों पे देख सकते हैं, आपकी मर्जी है, इन्फिनाइट नंबर ऑफ टाइम्स। तो सारी कुछ चीज़ें यूनिक हैं। और फाइनली यूनिक इसलिए भी है क्योंकि इसमें नाइन इयर्स का कंटेंट है और एक बहुत अच्छी सी एक्सप्लेनेशन है। एक्सपेक्टेशन, मेरे पे मैंने ये एक्सपेक्टेशन डाला आपकी तरफ से कि कंटेंट कंप्लीट होना चाहिए एज पर टाइमलाइन, और मेरी आपसे ये एक्सपेक्टेशन है कि जैसे ही कंटेंट आए, जिस दिन आए, और उसके बीच में आप ज़्यादा परेशान ना करें मुझे, आराम से वेट कर लें, ख़त्म करना मेरा काम है। अगर कहीं लेट होता तो उसका कारण है कि मैं बहुत ज़्यादा और चीज़ों में इन्वॉल्व हो रहा हूँ, वो भी आपके लिए ही कोई ना कोई कोर्स होगा, अपने मज़े के लिए नहीं होता। तो आप इत्मीनान से थोड़ा पेशेंटली वेट करिए। आप पे जिम्मेदारी ये है कि जब लेक्चर आए तो उसको विद इन वन डे देख लीजिए। और जब पीडीएफ आए तो विद इन वन डे उसको जो है पढ़ लीजिए और अपने हिसाब से अंडरलाइन कर लीजिए। ये आप पे जिम्मेदारी और शांति बनाए रखें आराम से और करिए। कोई भी लेक्चर कुछ भी करना होता है, कोई भी पीडीएफ खास करके आपने अगर आप पढ़ा है तो उसको 48 आवर्स के अंदर आपको रिवाइज भी कर लेना होगा। ये मेंस और प्रीलिम्स दोनों के लिए है। नाउ जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ था कि वाई, इसके लिए हमें 2021 का जो पेपर है थोड़ा सा वो एनालाइज करना पड़ेगा। बाय द वे ये फोल्डर जो है ना गूगल ड्राइव पे एट जी बी का फोल्डर है ये मेरा, यहाँ पे आपका कंटेंट है सीसीए 2022 का, जहाँ से मैं पढ़ाऊंगा। योजना 9 इयर्स का, एनसीईआरटी बायोलॉजी 11 और 12 क्लास की, मैगजीन सारे जो मंथली मैगजीन होते हैं कोचिंग वाले 9 साल के, कुरुक्षेत्र 9 साल का, डाउन टू अर्थ 9 साल का, बहुत अच्छी मैगजीन होती है, इंपॉर्टेंस अभी दिखाऊंगा। और यहाँ पे फिर आपके पी वाई क्यूज हैं, पी वाई क्यू हैं 1979 से लेके 2021 तक। ठीक, एक बार 2021 का पेपर देखते हैं और समझेंगे कि क्यों क्यों ये सब पढ़ाने की जरूरत है। सबसे पहले आप पहला ही क्वेश्चन देखिए, आरबीआई के बारे में जो आया था उसमें सेकंड ऑप्शन जो था, हालांकि वो श्रीराम ias की बुक में भी था, लेकिन मेनली ये हाईलाइट हुआ था क्यों, आरबीआई का सेक्शन 7 के कारण। वो इसके पीछे कॉन्सेप्ट है, वो हाईलाइट कब हुआ था, हाईलाइट कब हुआ था इसके लिए आप एक न्यूज़पेपर की क्लिपिंग देख लीजिए, यहाँ पे कब आया है, 2018 में हाईलाइट हुआ था। ये उर्जित पटेल और इधर अरुण जेटली का मुद्दा था, यूनियन गवर्नमेंट और आरबीआई का मुद्दा था, वहां से हाईलाइट हुआ था। आपका एग्जाम कब हुआ, 2021 में, और ये आया कब था, 2018 में। 3 इयर्स का डिफरेंस है। ये कंटेम्प्ररी है या करंट है, ये कंटेम्प्ररी अफेयर है। ये क्वेश्चन जो था कैजुअल वर्कर के बारे में आया था, मोस्टली नोटिफिकेशन वगैरह के कारण गवर्नमेंट के, तो इसको हम लोग कंप्लीटली करंट अफेयर में काउंट करेंगे। तो करंट में अभी तक हमारा कौन सा हो गया, कैजुअल वर्कर वाला, एक एक क्वेश्चन हो गया। ये क्वेश्चन टोटली 2020 के क्वेश्चन का, 2010 के क्वेश्चन का रिपीट था। हालांकि ऐसा क्वेश्चन पहले भी आया है, लेकिन इसको हम एक पीवाईक्यू अगर सॉल्व करके जाएं तो आराम से सॉल्व कर सकते थे। तो ये जो क्वेश्चन आया था, पब्लिक एक्सपेंडिचर वगैरह कब बढ़ाते हैं, इकोनॉमिक रिसेशन वगैरह क्या होता है उसके बारे में, तो इसको भी हम लोग किस में काउंट करेंगे, पीवाईक्यू में काउंट करेंगे, राइट। इकोनॉमी का रिसेशन वाला क्वेश्चन हम किस में काउंट करेंगे, पीवाईक्यू में काउंट करेंगे। ये अर्बन कोऑपरेटिव का जो क्वेश्चन आया था ये बिल्कुल करंट अफेयर का था, तो इसको हम लोग करंट अफेयर में काउंट कर लेंगे। अर्बन कोऑपरेटिव बैंक, ये करंट अफेयर से आया था। ये बॉन्ड यील्ड का क्वेश्चन हमेशा करंट अफेयर कंटेम्प्रेरी कहीं भी मिल जाएगा आपको, तो इसमें भी कोई इशू नहीं है। ये भी एक करंट अफेयर का क्वेश्चन था, फॉरेन करेंसी वाला, कंटेम्प्रेरी करंट जैसे भी बांटना चाहे, लेकिन मैं मिनिमम लेके चल रहा हूँ अपने तर्क को, इसलिए इसको आपका जो कन्वर्टेबल करेंसी बॉन्ड जो भी है इसको मैं करंट अफेयर में काउंट करूंगा। बजट डेफिसिट मोनेटाइजेशन भी एक करंट अफेयर का ही क्वेश्चन था, तो ये भी करंट अफेयर में जाएगा।
Budget deficit monetisation current affair में आया हुआ था, ये करंट अफेयर में आया हुआ था। Negotiated dealing system, order matching, वो अलग बात है कि बहुत रेयर जगह था, बट ये अगेन एक करंट अफेयर का क्वेश्चन, तो एक और करंट अफेयर में मैं काउंट कर लेता हूँ। कॉपर स्मेल्टिंग का जो न्यूज़ था ये कंटेम्प्रेरी था, करंट था, दोनों मिक्स था, तो यहाँ पे हम कंटेम्प्रेरी करंट में दोनों में डाल सकते हैं कॉपर वाले को, तो मैं इसको कंटेम्प्रेरी में डाल रहा हूँ क्योंकि ये थूथुकुडी वाले इंसिडेंट से काफ़ी फेमस हुआ था। फर्नेस ऑयल का, फर्नेस ऑयल का जो क्वेश्चन है वो भी अगेन 2018 या 19 के करंट अफेयर से आया, तो फर्नेस ऑयल का क्वेश्चन भी जो है कंटेम्प्रेरी में क्लासीफाई किया जाएगा। आपको जानकर मजा आएगा, ये मैंने डबल कोट डाला है फर्नेस ऑयल में, तो डाउन टू अर्थ मैगजीन में इतनी बार, इतनी बार, जितना भी आपको डाउन टू अर्थ मैगजीन ये दिख रहा है, है ना, एक ये मैगजीन छोड़ के, क्योंकि 2-3 साल पहले था तो यहाँ पे भी आया हुआ था जहाँ पे मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, बाकी सारे में डाउन टू अर्थ में इतनी बार फर्नेस ऑयल आया हुआ है। देखिए 2017 का जो डाउन टू अर्थ है, that said there is incomplete agenda that needs further attention. India imports and uses massive amounts of dirty fuels like pet coke and furnace oil. The emissions are deadly and uncontrollable. देख रहे हैं आप, ब्लू कार्बन का जो कॉन्सेप्ट है ये आपके करंट अफेयर में आया हुआ था, ब्लू कार्बन अलग से कुछ नहीं था, तो blue carbon will be classified as current affair. Next चलिए, और क्या है, ये क्या है, लाइकेन मॉस। आपको पता है लाइकेन मॉस मशरूम है ना, सरफेस विदाउट सॉइल। देखिए इसमें लाइकेन और मॉस बहुत बार पीवाईक्यू में डिस्कस हो चुके हैं और ये एनसीईआरटी बायोलॉजी से यहाँ से उठाया हुआ है सीधे सीधे। तो आपकी जो बायोलॉजी का पार्ट है एनसीईआरटी का 11th और 12th क्लास का आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो मैं बायो का लिख देता हूँ यहाँ पे एक क्वेश्चन आराम से, और साथ ही साथ ये पीवाईक्यू में भी हो जाएगा क्योंकि कहीं ना कहीं लाइकेन मॉस पढ़ेंगे तो इस क्वेश्चन को आप थोड़ा बहुत सॉल्व कर सकते हैं। लेमन ग्रास कहीं भी कोई डिस्कशन नहीं हुआ था, द हिंदू में आया था ये बहुत मतलब अजीब तरीके से केरला वगैरह का, लेकिन चूंकि नेशनल न्यूज़ में था तो इसको हम लोग करंट अफेयर में काउंट कर सकते हैं, है ना। तो लेमन ग्रास को हम लोग कहाँ काउंट करेंगे, करंट अफेयर में। अंडरस्टैंड दैट कि I am going to cover the current affair also, why I am covering the contemporary, that is the need to know. यहाँ पे डायटम वाला जो क्वेश्चन देख रहे हैं आप, साइनोबैक्टीरिया का जो क्वेश्चन देख रहे हैं, ये पीवाईक्यू में डायटम 2-3 बार आ चुका है, वहां से रिपीटेड है। सो we know that कि डायटम और आज में नहीं आया, ये काफी पहले आया है, ठीक है। डाई एटम्स काफी पहले आए हैं, मैं दिखा रहा हूं कहाँ है। ये देखिए, ये 2014 का क्वेश्चन है, डाई एटम क्रस्टेशियन, ये सारे आए थे। इतना ही नहीं है, आपको एनसीईआरटी की जो बायोलॉजी है क्लास 11 की, उसमें भी डाई एटम वगैरह का डिस्कशन मिल जाएगा। तो डाई एटम आपके एनसीईआरटी में भी, पीवाईक्यू में भी। पैंगोलिन, पैंगोलिन दो बार आ चुका है, एक बार 1995 के पहले आ चुका है, कम से कम इसका एक बार डिस्कशन हो चुका है एग्जाम में, और एक बार उसके बाद भी आया, तो पैंगोलिन भी पीवाईक्यू में है। साथ ही पैंगोलिन एक करंट अफेयर में भी आया था हिंदू और इंडियन एक्सप्रेस में, तो we can classify pangolin करंट अफेयर, कंटेम्प्रेरी अफेयर और साथ ही साथ पीवाईक्यू में। अब ये देखिए New York declaration on forest, ये डाउन टू अर्थ से आया हुआ है और ये कंटेम्प्रेरी में आया हुआ है, ये तो 2014 की न्यूज़ है। तो न्यूयॉर्क डिक्लेरेशन जो है डाउन टू अर्थ में, और वो भी कब की, 2014 की। ओएस्टर का जो क्वेश्चन है कहीं कहीं करंट अफेयर में मेंशन था, तो oyster as a filter feeder जो कॉन्सेप्ट है वो शायद करंट अफेयर में ही मेंशन था, बाकी मेंशन तो एनसीईआरटी वगैरह में आएगा लेकिन उससे क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा ना, तो ओएस्टर को हम लोग करंट अफेयर में लेके चलेंगे। ये फास्फोरस का साइकिल रिपीटेड क्वेश्चन है, एनसीईआरटी की बायोलॉजी से ये आराम से सॉल्व हो सकता है, तो हम लोग इसको एनसीईआरटी की बायोलॉजी में लेके चलेंगे, है ना। फास्फोरस वाला क्वेश्चन बायो की एनसीईआरटी से लेके चलेंगे। अर्थवॉर्म, जेलीफिश, मिलीपेड, सी हॉर्स, ये सारी चीज़ें जो है एनसीईआरटी में बड़े आराम से मेंशन थी, तो अगेन बायोलॉजी में एक और क्वेश्चन ऐड हो गया, अर्थवॉर्म वाला, डेट्राइटिवोरस वाला बायो में। इंपॉर्टेंस देख रहे हैं बायोलॉजी के बुक की। निडारियन फंजाई प्रोटोजोआ, ये अगेन आराम से एनसीईआरटी की बायोलॉजी से सॉल्व हो सकता था। प्रोटोजोआ जो है वहां पे सिम्बायोटिक है कि नहीं ये कहीं मेंशन नहीं है, लेकिन दो आपके यहाँ पे हो सकते थे एनसीईआरटी की बायोलॉजी से। चौसठ योगिनी टेम्पल, इसका क्या, 93, 96 दो बार प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में चौसठ योगिनी टेम्पल आया हुआ है यूपीएससी में ऑलरेडी। ये क्वेश्चन चंगेज खान वाला जो आया था पीवाईक्यू था, ये क्वेश्चन ऑलरेडी 2001 में एक बार आ चुका है, है ना। तो चंगेज खान वाला जो था क्या पीवाईक्यू था। ये क्वेश्चन आप लोगों को लग रहा हो कि ये कंप्लीटली जो है करंट अफेयर से आया है, पीवाईक्यू वगैरह में तो कहीं नहीं आया होगा, मिताक्षरा स्कूल वगैरह की कहाँ से बात हो रही है। Mitakshara is a work of astronomy और हिंदू लॉ ऑफ इनहेरिटेंस, इसका डिस्कशन ऑलरेडी मिताक्षरा जो है 1991 यूपीएससी में आ चुका है ऑलरेडी एक बार, ये आपको पता था? दैट मीन्स कि अगर हम ये पढ़ के जाते पीवाईक्यू तो शायद मिताक्षरा स्कूल के बारे में थोड़ा नॉलेज लेके जाते तो ये क्वेश्चन आराम से सॉल्व कर सकते थे। आपको लग रहा होगा इसके अलावा कुछ और नहीं होगा, कहीं नहीं होगा। ये रहा योजना सितंबर 2016, मिताक्षरा कोपेरेंसी प्रॉपर्टी, दिख रहा है आपको ये? हाँ, आपने पता था आपको यहाँ पे ये सब सारी चीज़ें डिस्कस हुई हैं पिछले 2-3 सालों के अंदर। ये क्वेश्चन आया था भावभूति हस्तिमाला और क्षेमेश्वरा क्या है, तो आपने नितिन सिंघानिया पढ़ा था, भावभूति आपने सही कर दिया था। लेकिन क्या आपको ये पता है कि ये ऑलरेडी यूपीएससी पूछ चुका है पहले? ये देखिए, one of the following the oldest Sanskrit poet whose composition still remains in original classical style is Bhavabhuti. Bhavabhuti पूछा जा चुका है यूपीएससी द्वारा। बात यही है कि ये कब पूछा जा चुका है वो आप जानेंगे तो आपको जानकर आश्चर्य होगा, 1987 में। That is why 42 years, got it. ये तो ऑब्वियसली मोन्टागो चेम्सफोर्ड रिफॉर्म वगैरह जो है पीवाईक्यू से आए हुए हैं, तो इसमें कोई शक है नहीं। क्विट इंडिया मूवमेंट वगैरह, खैर इसको मैं एक नॉर्मल कोर्स में भी कहूँगा, पीवाईक्यू की कोई ज़रूरत नहीं है यहाँ पे। ये जैसे परगना वगैरह ये नॉर्मल किताबों से आराम से सॉल्व हो जाता है, ईश्वर चंद्र विद्यासागर, तो इस पर पहले क्वेश्चन आया भी हो तो उसको हम लोग पीवाईक्यू में नहीं काउंट करेंगे क्योंकि इसके लिए कुछ अलग से रीडिंग की ज़रूरत है नहीं।
नॉर्मल जो है आपके एनसीईआरटी वगैरह से हो जाती हैं चीज़ें। पर्माकल्चर का जो क्वेश्चन है, अगर आप डाउन टू अर्थ मैगजीन वगैरह जैसे मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ उस तरह से पढ़ के जब जाएंगे तो आप आराम से पता चलेगा कि आपके ये डाउन टू अर्थ मैगजीन से सॉल्व की जा सकती है, इसके लिए कोई अलग से पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। किताब या पीवाईक्यू से तो नहीं है ये, तो डाउन टू अर्थ वगैरह में इसका बहुत डिस्कशन हो चुका है। अब ये पाम ऑयल का क्वेश्चन है, है ना। ट्रिक ये थे कि palm oil is not native to South East Asia, it is native to Africa. और ये कहीं भी जो आपके न्यूज़पेपर वगैरह में कहीं नहीं मिल रही थी। और पाम ऑयल का यूज़ जो है आप लिपस्टिक में, परफ्यूम में यूज़ किया जा सकता है। ये, ये सारी चीज़ें कहाँ दी हुई थी? ये यहाँ पे आप एक लाइन पढ़िए यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट आपके लिए है, till then oil palm native to West Africa, है ना, वेस्ट अफ्रीका। और देखिए ice cream to lipstick, soap, shaving foam, ये कब का है और क्यों है? क्या कोई भी रैंडम आर्टिकल है? नहीं। एक बार इसका हम फ्रंट पेज देख लेते हैं तो आपको समझ में आ जाएगा कि एग्जैक्टली डिमांड क्या है। ये जुलाई 2018 का डाउन टू अर्थ का मैगजीन है। देखिए ये पूरा डेडिकेटेड टू पाम ऑयल था। दैट मीन्स कि जो फ्रंट स्टोरी है, जो मेन स्टोरी है, वहां से क्वेश्चन बनाया गया। लेकिन कब का? 2018 का। ये क्वेश्चन बहुत लोगों के लिए परेशानी था कि ये डिडवाना वगैरह क्या है। देखिए ये 1998 का UPSC का क्वेश्चन है। यहाँ पे देखिए डिडवाना और यहाँ से आपको मैच करना था सॉल्ट। समझा आपने? ये एक पीवाईक्यू है, है ना। तो डिडवाना भी हमारा जो है पीवाईक्यू बन जाएगा, डिडवाना पीवाईक्यू। ये क्वेश्चन बड़ा टिपिकल आया, हालांकि IAS corridor के मैपिंग सीरीज से इजीली सॉल्वेबल था। अदरवाइज ये आया कि ईस्टर्न घाट में से इनमें से कौन सा अराइज होता, और ट्रिक यही था कि IAS corridor की पीडीएफ अगर आप करके जाते तो 2 एंड 4 आपके पास बचता, क्योंकि बाकी सारे जैसे आपकी ब्राह्मणी का जो ओरिजिन है वो झारखंड में है, सुबर्ण रेखा का ओरिजिन झारखंड में है, तो आप वो 1 और 3 को एलिमिनेट कर देते तो आपके पास यही ऑप्शन बचता है। लेकिन एक चीज, उस ब्राह्मणी और बैतरणी रिवर में एक रिवर जो ब्राह्मणी थी उसका डिस्कशन ऑलरेडी 2011 में UPSC में हो चुका था। टू इंपॉर्टेंट रिवर्स जिसका एक सोर्स झारखंड में है, फाइनली उड़ीसा में किसी और नाम से जानी जाती है, उनके बारे में जो एक क्वेश्चन था वो ब्राह्मणी रिवर के बारे में ही था। एक ऑप्शन वहां पे पीवाईक्यू से रिपीटेड है। शुगर केन का क्वेश्चन जो है आराम से आपके पीवाईक्यू से रिपीटेड है। एकदम डायरेक्टली पूछा है कि शुगर केन में कितना पानी लगता है, पता है आपको? खैर ऐसे बहुत क्वेश्चन हैं। ये, ये सारे जो आप देख रहे हैं ना, इसमें tropical zone, sub tropical zone, इसमें से सारा कुछ रिपीटेड है। ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट पहले आ चुका है तो उसके बारे में आप एक्स्ट्रा जानेंगे ही। ये अर्थ में वाटर कितना है, ये पीवाईक्यू 2010 में आ चुका है। अब ये क्वेश्चन देखिए बड़ा डिफिकल्ट आया था, मोरिंगा का, टैमरिंड का, ये सारा कुछ था। ये कहाँ से आया था?
इसकी एक एक लाइन डाउन टू अर्थ के 2016 के एडिशन से आई है, क्योंकि इसका जो 2016 का एडिशन था, आपको दिखा रहा हूँ, सितंबर का है ना, एक सेकेंड, 2016, देखिए मैं सितंबर का एडिशन आपको दिखा रहा हूँ, ये देखिए सितंबर 2016 का एडिशन। ये पूरा का पूरा एडिशन ही मोरिंगा पे और ड्रम स्टिक पे देखिए डेडिकेटेड है, पूरा का पूरा एडिशन। वन सेकेंड, अभी आपको दिखा रहा हूँ, लग रहा होगा कि नहीं शायद कुछ तो गड़बड़ है। इसका आप देखिए फ्रंट इशू क्या है, ये देखिए मोरिंगा और टैमरिंड, सॉरी हाँ, इसी पे डेडिकेटेड है। और ऑप्शन की एक एक लाइन मैंने मैच किया हुआ है, कॉपी की हुई है डाउन टू अर्थ के 2016 के आर्टिकल से। अब ये सब कहने की जरूरत नहीं कि ब्लैक कॉटन सॉइल वगैरह रिपीटेड क्वेश्चन है, इनका तो कोई हिसाब किताब ही नहीं है। अब ये आया UPSC में रिकॉम्बिनेंट वेक्टर वैक्सीन कब 2021 में। इसके पहले पिछले ही साल 2020 में रिपीटेड तो नहीं बोलूंगा लेकिन मिलता जुलता क्वेश्चन क्या आया था आपको पता है, Conjugate vaccine, pneumococcal conjugate vaccine पिछले साल आया था, इस बार रिकॉम्बिनेंट वैक्सीन आया, ऑब्वियसली कोविड के कारण। ये माइटोकॉन्ड्रिया डिजीज तो कभी नहीं आया, लेकिन जानने की बात यह मजेदार यह है कि माइटोकॉन्ड्रिया UPSC का फेवरेट है, इस पे कम से कम 4-5 बार क्वेश्चन पूछ चुका है। ये बॉलगार्ड जो था उसका क्या, नवंबर 2016 dedicated to BT cotton, dedicated to BT cotton down to earth. And here we will search क्या बॉलगार्ड यहाँ पे डिस्कस था, क्या डिस्कस था, हम सर्च कर रहे हैं। एक बार नहीं 13 बार डिस्कस था, Bollgard 1, Bollgard 2, 13 टाइम्स डिस्कस था। This is not the only thing, actually इससे मिलता जुलता कम से कम बॉलगार्ड नहीं तो बॉलवर्म जो है UPSC ने ऑलरेडी 2000 नहीं सॉरी 1994 में आपसे पूछ लिया था, तो पीवाईक्यू भी है, डाउन टू अर्थ से भी है। और ये मैंने बॉलवर्म जो है वो कॉरिडोर के लेक्चर में भी पढ़ाया था, ऐसे छोटे से लेक्चर में। तो बॉलवर्म कहाँ कहाँ है, पीवाईक्यू में भी था बॉलगार्ड, और डाउन टू अर्थ में तो प्रॉपर बॉलगार्ड 13 टाइम। अगेन आप देख रहे हैं फ्रंट इशू से उठाए है ना, फ्रंट पेज से, मेन आर्टिकल कह सकते हैं आप। प्रेशर कुकर उत्तर प्रदेश का क्वेश्चन कॉपी पेस्टेड था, थोड़ा सा चेंज करके। अब आर्टिफिशियल सिंथेटिक मीडियम में जो बैक्टीरिया, फंजाई और ये आपके जो वायरस का है, ये रिपीटेड क्वेश्चन है ऑलरेडी, पहले ही वायरस कर सकते हैं कि नहीं आर्टिफिशियल मीडियम में, ये पूछा जा चुका है। एग्जैक्टली डिटो कॉपी पेस्ट किया गया है यहाँ पे क्वेश्चन, वायरस वाला जो क्वेश्चन है पीवाईक्यू से कॉपी किया हुआ है, साल में बाद में कभी बता दूंगा, इतना टाइम नहीं देते अभी। यहाँ पे एड्स का जो रेट्रोवायरस है, एड्स UPSC का अगेन फेवरेट है, UPSC 1990s से लेके आज तक जब से एड्स की डिस्कवरी हुई पता चला है, 4-5 बार क्वेश्चन पूछ चुका है। कम से कम एक ऑप्शन वहां पे बिल्कुल मैच करता है जिसको आप पहले एड्स वगैरह के क्वेश्चन करके जाते तो कर सकते थे।
ठीक है, एग्जैक्टली प्रेशर कुकर का क्वेश्चन UPSC ने कॉपी तो नहीं किया, लेकिन ये क्वेश्चन 1981 का है। Why it is easier to cook in pressure cooker, मिलता जुलता थोड़ा सा क्वेश्चन है ना। ये more steam is formed inside the cooker, boiling point of water is raised, boiling point of water is lowered, जो भी है मिलता जुलता। Bisphenol, bisphenol already down to earth वगैरह में डिस्कस हो चुका था बिस्फिनोल, ये आपके आया था सितंबर 2015 में, काफ़ी पहले। बाकी डाउन टू अर्थ के कई बारे मैगजीन में ये आ चुका है। ये देखिए बिस्फिनोल ए यहाँ भी आ चुका है, और ये वाली मैगजीन जो है ये आई थी कब, ये आई थी मार्च 2018 में। देखिए यहाँ पे क्या है, पॉलीविनाइल क्लोराइड, बिस्फिनोल ए, ये पहले आ चुके हैं आपके डाउन टू अर्थ मैगजीन में काफ़ी पहले। और ये आया था कब, ये वाला आया था अलग अलग टाइम पे, मतलब बार बार आते रहे हैं, ये कहने का मतलब है। This came in August magazine 2018। But ये देखिए 2018 UPSC का क्वेश्चन बिस्फेनॉल ए क्या है, PYQ, contemporary affair, down to earth हर जगह था। पीवाईक्यू था कि नहीं? ट्रिक्लोसन दिख रहा है, presence of anti microbial substance such as triclosan in indoor dust can. ये ट्रिक्लोसन पहले डाउन टू अर्थ में आ चुका है। इसके अलावा आपकी जो रिसेंट आई थी मैगजीन वगैरह आई थी उसमें भी ट्रिक्लोसन हालांकि कवर हुआ था, डाउन टू अर्थ में भी कवर हुआ था, तो इसका कवरेज कहीं ना कहीं आपके करंट अफेयर में माना जाएगा। उसी तरह से ट्रिक्लोसन है, यहाँ भी मैं देख ले रहा हूँ, हालांकि 2020 के डाउन टू अर्थ में भी है, पी टी थ्री सिक्सटी फाइव वगैरह में भी आया था, तो ट्रिक्लोसन कोई बड़ी बात नहीं थी और बहुत अच्छे से आया था। देखिए triclosan and antibiotic added to the products like soap and toothpaste, है ना। ये डाउन टू अर्थ में कब आया, ये 2016 में आया। तो आप देखना कितना पुराना निकाल निकाल के दिया जा रहा है, हालांकि पी टी थ्री सिक्सटी फाइव में रिसेंटली ही था, लेकिन मिला ना आपको केमिकल का नाम वहाँ भी। ट्रिक्लोसन को हम लोग करंट अफेयर में काउंट करेंगे, लेकिन चूंकि मैगजीन्स में था। Distance of star is measured in light years, हालांकि रीजन यहाँ पे नहीं बताया गया था, लेकिन लाइट ईयर कई बार पहले भी आ चुका है, इसको हम लोग काउंट नहीं करेंगे। बाकी यहाँ पे जो पार्लियामेंट्री मॉडल का क्वेश्चन है, है ना, यूनियन गवर्नमेंट, अयंगर कमेटी तो पता नहीं, लेकिन पार्लियामेंट्री, हाँ ये रिपीटेड नहीं है, एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म वाला। राइट टू प्राइवेसी सीधे सीधे आपका <laughs> पूरा का पूरा रिपीट किया हुआ है। ये क्वेश्चन बाय लाइन आपको पता है पीवाईक्यू से, इंडियन जुडिशियरी का इंडिपेंडेंस इंडिया में जो है फेडरल कैरेक्टरिस्टिक है, ये बाय लाइन रिपीटेड है, काफ़ी पहले का क्वेश्चन है, 1993 में आया था, एकदम डिटो रिपीटेड है। हालांकि लक्ष्मीकांत वगैरह से भी आप आराम से उसका आंसर दे सकते हैं। स्टेट वगैरह ये सारे तो रिपीटेड होते हैं कहीं ना कहीं, बट उसमें हम नहीं जाएंगे, हम करंट अफेयर वाले पे फोकस करेंगे। अच्छा, ये मोस्टली आप सारे लोगों ने आंसर कर दिया, आपने कहा कि यहाँ पे हो जो है लैंग्वेज वो हम जानते थे ट्राइब के नाम पे, लेकिन क्या आपको पता है कि ये UPSC में 1994 से रिपीट किया गया है? लिंग्विस्टिकली द्रविडियन, यहाँ पे लिंग्विस्टिक एक दिया हुआ है कोई लैंग्वेज हो तो आपने सुना था, कोई आपने सुना था, पीवाईक्यू में आया हुआ है ये। बाकी ये स्पोर्ट्स वाले तो कंटेम्प्रेरी हैं, सबको पता है, लेकिन चूंकि बड़ी न्यूज़ थे तो ये पूछ लिया गया, ओलंपिक्स वाला एक छोड़ के, है ना।
तो करंट अफेयर में भी आप देख रहे हैं कितने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आए हुए हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, 11 से 12 क्वेश्चन। एक और भी है यहाँ पे, एक और भी है, रुकिए रुकिए, 14 क्वेश्चन जो कि करंट अफेयर और एनवायरनमेंट टाइप के, साइंस एंड टाइप के, साइंस एंड टेक टाइप के हैं, ये और रहा एक 15 क्वेश्चन करंट अफेयर, एनवायरनमेंट और साइंस एंड टेक टाइप के जो हैं वो पीवाईक्यू से रिपीटेड है। पॉलिटी वगैरह वाला तो मैंने अब उसको तो भूल जाइए, वो तो बहुत अच्छे से रिपीटेड है, मैंने लिबर्टी वगैरह डाला ही नहीं। ये नॉर्मल करंट अफेयर टाइप के क्वेश्चन में 15 क्वेश्चन, दैट मीन्स कि 30 मार्क्स पीवाईक्यू से रिपीटेड है। डाउन टू अर्थ भी बहुत अच्छा हिट है, और मैं ये नहीं कह रहा कि डाउन टू अर्थ से फिर से आएगा, मैं ये कह रहा हूँ कि प्रिपरेशन अच्छी करनी है, डाउन टू अर्थ भी कराऊंगा मैं। तो डाउन टू अर्थ का एक यहाँ पे क्वेश्चन है, एक यहाँ क्वेश्चन है, डाउन टू अर्थ का एक यहाँ क्वेश्चन है, डाउन टू अर्थ का एक यहाँ क्वेश्चन है। ये कॉपर स्मेल्टर वाला भी डाउन टू अर्थ में डिस्कस था, फर्नेस ऑयल भी डाउन टू अर्थ में डिस्कस था। तो डाउन टू अर्थ के भी यहाँ पे लगभग 6 क्वेश्चन या लगभग 12 मार्क्स के क्वेश्चन यहाँ पे आए हुए हैं, और कई सारे क्वेश्चन आपके कंटेम्प्रेरी अफेयर हैं जो कि डाउन टू अर्थ वगैरह से निकाले हुए हैं। तो अब शायद आपको यहाँ पे इंपॉर्टेंस चीज़ों की पता चल गई होगी, है ना। तो जो आपका यहाँ पे वाई क्वेश्चन था, पता चल गया आपको कि पीवाईक्यू से इसकी इंपॉर्टेंस हद से ज़्यादा, too much important. Down to earth की नॉलेज लेना is important, not too much important. Contemporary affair is too much important. तो इसीलिए सारे एरिया को कवर करके एक आपको अच्छा कंटेंट देने की यहाँ पे कोशिश की जा रही है। चलिए इसके साथ इंट्रोडक्शन होता है खत्म, तब आपको पूरा कोर्स का फ्लो समझ में आ गया। क्या आपके लेक्चर सैटरडे संडे को फिक्स आएंगे? नहीं, ये लेक्चर कभी भी आ सकते हैं, वीक डेज में भी आ सकते हैं। आपको कैसे पता चलेगा? जो आपका ग्रुप है सी ए ए 2022, पहले तो उसके नोटिफिकेशन आपको अनम्यूटेड रखने हैं। सेकंड थिंग ये है कि जब भी आपका लेक्चर जुड़ेगा तो वो पिन किया जाएगा। देखिए पिंड पोस्ट जो रहेगा ना वो एक ही रहेगा, और इनकेस अगर आपको नहीं दिखता है पिंड पोस्ट तो D E L H I M U M ऐसे मत करिएगा, जब जरूरत पड़े तभी करिएगा प्लीज़। दिल्ली मुंबई पे पिंग करिएगा कि मुझे पिंड पोस्ट नहीं दिख रहा, तो फिर मैं आपको फिर से अलग से पिन कर दूंगा। पिंड पोस्ट में क्या क्या रहेगा? पिंड पोस्ट में आपकी लिंक रहेगी फोल्डर की, पासवर्ड रहेगा ये वीडियो के लिए, और जो नोट्स 2-3 दिन बाद बन के जो आएंगे प्रॉपर उसके लिए पीडीएफ का जो फोल्डर है गूगल ड्राइव का वो रहेगा। इतना कुछ रहेगा और इससे ज़्यादा अच्छा तो आपको करंट अफेयर अलग से पढ़ने की जरूरत है? नॉट एट ऑल, कुछ भी नहीं पढ़ना आपको करंट अफेयर में, रिलैक्स करिए, आराम से मूवी देखिए। एक बार आपको जो नोट्स बन के आएंगे आपके कैसे दिखेंगे, जिन्होंने भेजा हुआ सैंपल दिखा दे रहा हूँ, वो हमारे सीसीपी के ही स्टूडेंट हैं and she makes actually very good content. तो मैं आपको दिखाता हूँ ओवरऑल कैसा लगेगा, उसमें और भी थोड़ी जो है इंप्रूवमेंट की जाएगी, पिक्चर वगैरह बहुत रहेंगे। इन्होंने ये कंटेंट अपनी पढ़ाई के लिए बनाया, आपको बताऊं ये उनके सेल्फ नोट हैं, खुद की सेल्फ स्टडी के लिए, ठीक है। Can you imagine self study के लिए कोई ऐसा नोट्स बना रहा है? ये उन्होंने कोई पब्लिश वगैरह नहीं किया कभी, किसी कोचिंग के लिए नहीं बनाया।
तो उन्होंने भेजा कि जब मैं सेल्फ नोट बनाती हूँ और सीसीपी के स्टूडेंट हूँ तो मैं ही बना देती हूँ। मैंने बोला बहुत अच्छा। देख रहे हैं, ये खुद के लिए बनाया हुआ है सारा, सेल्फ स्टडी के लिए। इतना अच्छा कौन बनाता है? ये, ये जब सोचिए, जब आप एक प्रॉपर कंटेंट मेकर की तरह बनाएंगे तो फिर इसमें कितना कुछ इंप्रूवमेंट आपको दिखने वाला। और तो इस तरह के आपके नोट्स बनेंगे, है ना, प्रॉपर बढ़िया। So thank you so much, take care. अब स्टार्ट कर देंगे कभी, सैटरडे संडे का कोई हिसाब नहीं है, टाइमिंग का कोई हिसाब नहीं है, जैसे ही फुर्सत होगी मन करेगा लेक्चर आ जाएगा। जो टाइमलाइन बताया है वो मेंटेन रहेगा। Thank you so much, all the best.